हमें पता है जब भी हम कुछ मेजर करेंगे उसमें एरर आना ही है, तो हम किस तरीके से errors को मिनिमाइज़ कर सकते हैं या उसको हैंडल कर सकते हैं। तो देखो, सबसे पहली चीज़ तो हमें ये पता है कि अगर ज़्यादा रीडिंग्स लेते हैं तो एरर को, रैंडम errors को एटलीस्ट हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं। तो देखो, हम कुछ रीडिंग लेते हैं और मेरे पास रीडिंग आती है जैसे ए वन, फिर आएगी नेक्स्ट ए टू, फिर आएगी ए थ्री, फिर आएगी ए फोर, फिर आएगी ए फाइव, फिर आएगी ए सिक्स। ये सब क्या है, मेरी मेजर्ड वैल्यू है, ये सब मैंने मेजर करी है, these are measured values. ठीक है, क्या मुझे ट्रू वैल्यू पता है? ट्रू वैल्यू नहीं पता। ट्रू वैल्यू पता होती तो मैं नापता क्यों, मेरे को पहले से ही वैल्यू पता है, मैं नापूंगा क्यों उसका? तो ट्रू वैल्यू मुझे नहीं पता। अब ऐसे केस में क्या करेंगे, ट्रू वैल्यू नॉट नोन. ऐसे केस में हम बेस्ट केस क्या कर सकते हैं, आप इन सभी का एवरेज ले लो तो उसको क्या बोला जाएगा, इसका वो मीन आ गया और उसी को ट्रू वैल्यू हम मान लेते हैं। अगर ऐसा नहीं है तो हम बोलेंगे कि मीन ऑफ ऑल रीडिंग्स, उसी को बोल दो कि वो हमारी ट्रू वैल्यू है। नहीं तो या तो ट्रू वैल्यू आपको दे दी जाएगी, पर ऐसा होता नहीं है। ठीक है, तो हमारे पास जो ट्रू वैल्यू आ जाती है उसको मैं क्या लिख दूंगा, ये A one, A two, A three, A four ऐसे थे ना, तो इसको मैं लिख दूंगा ए मीन, है ना, उसका मीन ले लिया। या फिर इसी को लिखने का तरीका क्या होता है, ए के ऊपर इस तरीके से बार लगा दिया और इसको आप लिख सकते हो it will be summation of A I upon N. A I मतलब A one plus A two plus A three, कहाँ तक जाएगा ये, जितने भी आपने रीडिंग ली थी ए एन तक, divided by total number of readings जो आपने ली। इस तरीके से आपने मीन निकाल लिया। अब हमारे पास एक ट्रू वैल्यू आ चुकी है, मान लिया मतलब हमने ट्रू वैल्यू। अब हर रीडिंग हो सकता है उससे अलग हो, है ना, ये भी उससे अलग है, ये भी उससे अलग है, घबराओ मत, अभी इसका एक न्यूमेरिकल करेंगे तो आपको सब चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी। लेकिन अब मेरे पास एक मीन वैल्यू आ चुकी है, तो जैसे आपको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बना देता हूँ। मान लो हमारे पास कुछ रीडिंग आई A one, A two, A three, A four, A five, A six, इस तरीके से। इन सभी का जो मेरे पास मीन आ गया, ये आ जाता है मेरे पास ए मीन। अब आप देखो यहाँ से हमारे पास A one, A two, A three सब अलग अलग डिस्टेंस पे, तो सभी का कुछ अब एरर डिफाइन हो जाएगा। तो जैसे मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि भाई ये रहा होगा मेरा एरर वन, है ना, तो एरर इन वन, तो उसको मैं क्या बोलूँगा, डेल्टा ए वन, या फिर इसको मैं बोल देता हूँ ये आ जाता है मेरे पास डेल्टा ए टू, है ना, ये हो जाता है मेरे पास डेल्टा ए थ्री। अलग अलग रीडिंग्स के लिए अब मेरे पास एरर आने लगे हैं, ये आ गया है डेल्टा ए फोर। तो इस तरीके से हम सभी errors को पता कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखना शुरू करूँगा। अब इनको क्या बोला जाता है, हर रीडिंग का जो खुद का एरर है उसको बोलेंगे उसका एब्सोल्यूट एरर। मैं लिखूंगा एब्सोल्यूट।
एरर, errors, एरर ना, अलग अलग एरर है, तो मैं लिखूंगा डेल्टा ए वन, पहली रीडिंग में कितना एरर था वो आ जाएगा मेरे पास A mean minus A one, ठीक है। अभी वैल्यू हो सकता है पॉजिटिव आए कभी नेगेटिव आए, क्योंकि मीन यहाँ था, ए वन कभी उससे छोटा हो सकता है कभी बड़ा हो सकता है ना, अलग अलग के लिए वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव आ सकती है, लेकिन errors को हम हमेशा पॉजिटिव मानते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर लगा देते हैं एक मॉड का साइन इस तरीके से, ठीक। सिमिलरली मेरे पास आ जाएगा डेल्टा ए टू, उसकी जो वैल्यू आ जाएगी उसको देखो, अब मैं ए मीन को इस तरीके से भी लिख सकता हूँ ए बार करके माइनस ए टू, ठीक है। तो मैं लिख दूंगा absolute error delta A N किसी भी एंथ रीडिंग का will be equal to mod of A mean minus A N, ठीक है। इस तरीके से याद रखने की कोशिश, रट्टे मत मारना इसको, खाली समझते जाओ क्या क्या हम करते जा रहे हैं। अब मेरे पास एब्सोल्यूट एरर आ गए, एब्सोल्यूट एरर की भी बहुत सारी वैल्यूज आ गई, किसी में एरर कम होगा, किसी में ज़्यादा होगा, किसी में कम होगा, किसी में ज़्यादा होगा, है ना, किसी में एरर कम है, किसी में ज़्यादा है, किसी में कम है, किसी में ज़्यादा है। हम चाहते हैं भाई कि मीन एरर कितना है, तो अब ये जो टर्म है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, वो आती है mean absolute error. Mean absolute error, mean absolute error basically हम इन सभी का मीन करना चाहते हैं, उसका जो फॉर्मूला हो जाएगा है ना, मीन एब्सोल्यूट एरर, इसको वो लिखते हैं हम delta A one plus delta A two plus सारे के सारे ऐड कर लो कहाँ तक, डेल्टा ए एन तक, डिवाइडेड बाय कितने नंबर ऑफ errors थे, टोटल एन थे। तो इसी को लिखा भी जाता है mean absolute error is equal to summation of delta A I upon N, ठीक है। ये चीज़ आ जाती है, इसको लिखा कैसे जाएगा मीन एब्सोल्यूट एरर को, देखो ये मीन है एब्सोल्यूट errors का, तो उसको इस तरीके से लिखा जाता। और एक बात बताओ, अब आपसे पूछा जाएगा परसेंटेज एरर क्या होता है, तो वो कैसे निकालोगे? परसेंटेज एरर, परसेंटेज एरर के लिए हमें करना पड़ेगा जो हमारा मीन एब्सोल्यूट एरर है ना उसको डिवाइड कर दो जो मीन वैल्यू यानी कि ट्रू वैल्यू है उससे, और इसको आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको परसेंटेज में एरर आ जाता है। अच्छा, इसके बाद हमने जो रीडिंग ली थी, मान लो मैं कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, उसमें कुछ रीडिंग ली है, उसको मुझे एक्सपेरिमेंट करने के बाद किसी को लिख के भी देना पड़ेगा, भाई हमारे पास कुछ तो वैल्यू आई है, कौन सी वैल्यू लिख के दोगे? देखो मेरे पास एक इसको नहीं लिख सकता, ये नहीं लिख सकता, ये नहीं लिख सकता, ये नहीं लिख सकता, कोई नहीं लिख सकता। मैं एक्चुअली इन सबका जो मीन है ना वो वैल्यू लिखता हूँ। तो मीन क्या है हमारे पास, उसको मैं ए बार लिख दूंगा। तो मैं उसको बोला जाता है रिपोर्ट करना, रिपोर्ट करना, किसी को रिपोर्ट करते हैं कि भाई ये हमने एक्सपेरिमेंट किया था, ये रिपोर्ट निकल के आई है। रिपोर्ट किस तरीके से लिखी जाएगी, आप लिखोगे ए मीन है ना, ट्रू वैल्यू हो गई हमारी। अब बताना भी पड़ेगा इसमें भाई प्लस माइनस कुछ एरर भी था। कौन सा एरर लिखोगे? मीन एब्सोल्यूट एरर, तो उसको हम लिखते हैं डेल्टा ए का बार। ये हमारा रिपोर्टिंग का तरीका है और इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स का भी ध्यान रखा जाता है, उसको अभी देख लेंगे किस तरीके से। पहले इसका एक बढ़िया सा न्यूमेरिकल कर लेते हैं ताकि सब कुछ क्लियर हो जाए। बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल से स्टार्ट करते हैं। मान लो हमने चार रीडिंग्स ली है ना, कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो हमारे पास चार रीडिंग्स आएंगी। A one is equal to five point two, है ना, ए टू की वैल्यू लेट से वो है फोर पॉइंट नाइन, ए थ्री की वैल्यू है फोर पॉइंट सेवन और ए फोर की फिर से वैल्यू आ गई फाइव पॉइंट टू। अब आप ये भी सोच सकते हो अच्छा भैया एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, दो बार हमें वैल्यू फाइव पॉइंट टू आई है तो लेट से फाइव पॉइंट टू ही हमारी करेक्ट वैल्यू रही होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। देखो हमें इन सभी का मीन लेना पड़ेगा और वही बन जाएगी हमारी ट्रू वैल्यू। तो ट्रू वैल्यू जो एक्चुअली ट्रू वैल्यू नहीं है पर कुछ कर ही नहीं सकते अब, तो हमको ए मीन या फिर इसको मैं लिख सकता हूँ ए बार, उसकी वैल्यू क्या होगी, इन सभी का ले लो भाई एवरेज। तो हम उसको लिखेंगे five point two plus four point nine plus four point seven plus five point two divided by four. इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, देखो सारे के सारे मिल करके एक्चुअली हो जाता है ट्वेंटी, तो ये आता है ट्वेंटी। अब इसको ट्वेंटी मत लिखना है ना, इसको ट्वेंटी पॉइंट ज़ीरो लिखना। सिग्निफिकेंट फिगर्स का भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंस है यहाँ पे, सिग्निफिकेंट फिगर को भी थोड़ी देर बाद में हम देख लेंगे। डिवाइडेड बाय फोर और इसकी वैल्यू आती है फाइव पॉइंट ज़ीरो। यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर्स का हमें ध्यान रखना पड़ता है कैलकुलेशन में, कैसे वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा, अभी के लिए ये समझ लो। ठीक, अब हमें पता करने हैं एब्सोल्यूट एरर। ठीक है, एब्सोल्यूट एरर, तो एब्सोल्यूट एरर में क्या करना होता है, ये हमारा ए मीन है, इससे हर एक वैल्यू कितना अलग थी, और ये वैल्यू हम हमेशा पॉजिटिव लेते हैं। तो जैसे डेल्टा ए वन की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी पॉइंट टू, ठीक है ना, यहाँ पे फाइव पॉइंट टू था, ये फाइव पॉइंट ज़ीरो है। Delta A two, delta A two की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी पॉइंट वन। हमेशा हम पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं ना, ऑलवेज पॉजिटिव, इसको कभी नेगेटिव नहीं लेते। डेल्टा ए थ्री की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी point three, delta A four की जो वैल्यू आ जाएगी अगेन पॉइंट टू। तो हमारे पास चार एब्सोल्यूट एरर आ सके चुके हैं। अब चार अलग अलग एब्सोल्यूट एरर आ रहे हैं, कोई हमसे पूछेगा भाई एरर बताओ कितना, तो चारों थोड़ी बताने बैठेंगे, दस रीडिंग लेंगे तो दस एरर थोड़ी ना बताएंगे। इन सब का भी ले लो मीन, और उसको हम क्या बोलते हैं, क्योंकि ये एब्सोल्यूट एरर थे तो अब आ जाता है हमारे पास मीन एब्सोल्यूट एरर।
वो क्या हो जाएगा, उसको हम लिखते हैं इस तरीके से, डेल्टा ए जो अलग अलग आए हैं उनका मीन, और इसकी जो वैल्यू आ जाएगी न्यूमेरिकली वो आ जाएगी point two plus point one plus point three plus point two divided by कितने थे टोटल, चार। उसकी वैल्यू आ जाती है point eight divided by four which is equal to point two. ये हमारे पास मीन एब्सोल्यूट एरर भी आ गया। फिर आता है हमारे पास परसेंटेज एरर। परसेंटेज एरर वो वैल्यू किस तरीके से निकालते हो भाई, इतना एरर आ रहा है लेकिन कितने में इतना आना चाहिए था उसमें इतना एरर आ रहा है। इसको हम लिखेंगे पॉइंट टू डिवाइडेड, पहले फॉर्मूला लिख देता हूँ, इट इज़ डेल्टा ए का mean, mean absolute error divided by mean value multiplied by hundred which is equal to point two upon five point zero multiplied by hundred which is equal to यह आ जाता है ट्वेंटी ट्वेंटी इंटू पॉइंट टू हो जाएगा two into two which is equal to four percent. हमारे पास फोर परसेंट का एरर आ गया। रिपोर्ट कैसे किया जाएगा हमारे पास, रिपोर्ट वैल्यू हम किस तरीके से रिपोर्ट करते हैं, हम लिखते हैं हमेशा ए मीन प्लस हमारे पास प्लस माइनस ऐसे लिखते हैं कि भाई जो एरर, अब हमने जो रीडिंग निकाली है वो तो इतनी आ गई, लेकिन मैं श्योरिटी नहीं ले रहा कि भाई ये सही आएगी, है ना, हो सकता है इसमें थोड़ा ज़्यादा हो वैल्यू, इससे कम हो, कुछ एरर की रेंज है हमारे पास, वो एरर कितना है, पॉइंट टू का एरर आ सकता है प्लस माइनस, तो प्लस माइनस लिख दूंगा मैं इसमें डेल्टा ए बार यानी कि mean absolute error which is equal to, यहाँ पे वो वैल्यू आ जाती है five point zero plus minus zero point two, इस तरीके से हम लिखेंगे। अब यहाँ पे कमाल की चीज़ देखो, हमने जब मेजरमेंट करे थे तो एक मेजरमेंट में हमारे पास जो एरर था वो पॉइंट थ्री का भी था, लेकिन हमने क्योंकि बार बार रीडिंग ली, इससे हम बोल सकते हैं दावे के साथ कि हमारी रीडिंग में जो एरर है पॉइंट थ्री का नहीं है, पॉइंट टू के आसपास की रेंज का ही हमारे पास एरर होने वाला है। तो यही फ़ायदा होता है बार बार रीडिंग्स लेने का। और errors में सिर्फ इतनी ही कैलकुलेशंस आपसे पूछी जा सकती है। पहले सबका मीन ले लो, उसी को आप ट्रू वैल्यू मानना, फिर सबके एब्सोल्यूट एरर निकालो, फिर उसका मीन ले लोगे तो मीन एब्सोल्यूट एरर हो जाएगा, परसेंटेज एरर निकाल लोगे, रिपोर्ट कैसे करना है वो देख लो, दैट्स इट. errors में इतना ही है। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, ये एक एक्चुअली छोटा सा हिस्सा है छोटे से प्यारे से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने 43 वीडियोस में पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिया है इलेवेंथ और ट्वेल्थ का, साथ में बहुत सारे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन। तो लिंक is in the description, उसको ज़रूर देखो और सारे के सारे कलरफुल पीडीएफ्स आपको वहीं मिल जाएंगी। तो पीडीएफ्स एब्सोल्युटली फ्री है, उनको अभी के अभी डाउनलोड कर दो, link is in the description. वही एक लिंक है जो कोर्स पेज का है, उसी कोर्स पेज पे आपको गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाएगा। सारी पीडीएफ अभी डाउनलोड कर लो, चाहो तो उन्हें प्रिंट करा लो, नहीं तो आप हार्ड कॉपी भी खरीद सकते हो, वो भी आपको वहीं मिल जाएगा। हम मिलेंगे फुल कोर्स में।